Good afternoon students, मैं निज़ामुद्दीन हाई स्कूल के इंग्लिश ग्रामर का first chapter part of the sentence पढ़ाने जा रहा हूँ। जो है Sentence जिसको हिंदी में वाक्य कहते हैं, निम्नलिखित दो भाग, उसके दो भाग होते हैं। नंबर ए सब्जेक्ट, जिसको हिंदी में उद्देश्य कहते हैं। नंबर बी प्रेडिकेट, जिसको हिंदी में विधेय बोलते हैं। फिर अब सब्जेक्ट के बारे में बताने जा रहे हैं। सब्जेक्ट जिसको उद्देश्य कहते हैं, किसी वाक्य में जिसके विषय में कुछ कहा जाता है उसे सब्जेक्ट या उद्देश्य कहते हैं। एग्जाम्पल में the red flowers in my garden are pretty, इसमें सब्जेक्ट जो है the red flowers in my garden है। दूसरा एग्जाम्पल है my younger brother in Kanpur is a doctor, इसमें subject my younger brother in Kanpur है। फिर बी नंबर इसका प्रेडिकेट के बारे में बताने जा रहे हैं। प्रेडिकेट को हिंदी में विधेय बोलते हैं। किसी वाक्य में सब्जेक्ट या उद्देश्य के विषय में जो कहा जाता है उसे प्रेडिकेट या विधेय कहते हैं। अर्थात सब्जेक्ट या उद्देश्य के बाद वाक्य के शेष भाग को प्रेडिकेट या हिंदी में विधेय कहते हैं। एग्जाम्पल, वही एग्जाम्पल है, the red flowers in my garden are pretty, इसमें आर प्रेटी जो है वो प्रेडिकेट है। दूसरा एग्जाम्पल में my younger brother in Kanpur is a doctor. दूसरा एग्जाम्पल है my younger brother in Kanpur is a doctor, इसमें जो प्रेडिकेट है is a doctor है। अब जो है पार्ट्स ऑफ द सब्जेक्ट, उद्देश्य के भाग के बारे में बताने जा रहे हैं। सब्जेक्ट या उद्देश्य के निम्नलिखित दो भाग होते हैं। पहले ए नंबर है क्वालिफायर, जिसको हिंदी में विशेषण बोलते हैं। बी नंबर है मेन वर्ड अथवा हेड वर्ड, या उसको हिंदी में मुख्य शब्द कहते हैं। अब क्वालिफायर के बारे में बता जा रहे हैं। क्वालिफायर जिसको हिंदी में विशेषण कहते हैं, किसी वाक्य में सब्जेक्ट या उद्देश्य की विशेषता या स्थिति बताने वाले शब्दों को क्वालिफायर या विशेषण कहते हैं। एग्जाम्पल वही दोनों रहेंगे, the red flowers in my garden are pretty, इसमें क्वालिफायर जो है द है, रेड है और इन माई गार्डन है। फिर दूसरा एग्जाम्पल में my younger brother in Kanpur is a doctor, इसमें क्वालिफायर है माई यंगर और इन कानपुर। फिर बी नंबर जो है क्वालिफायर का दूसरा भाग बी नंबर जो मेन वर्ड, उसका दूसरा नाम हेड वर्ड है, उसको हिंदी में मुख्य शब्द कहते हैं। किसी वाक्य में जिस नाउन या संज्ञा, प्रोनाउन या सर्वनाम या जीरंड या इन्फिनेटिव के विषय में जो कुछ कहा जाता है तो उस नाउन या संज्ञा, प्रोनाउन या सर्वनाम, जीरंड या इन्फिनेटिव को मेन वर्ड या हेड वर्ड, मेन वर्ड या हेड वर्ड ब्रैकेट में जिसको मुख्य शब्द कहते हैं। एग्जाम्पल वही दोनों रहेंगे। The red flowers in my garden are pretty. इस Sentence में मेन वर्ड है फ्लावर्स। दूसरा एग्जाम्पल में my younger brother in Kanpur is a doctor. इस Sentence में मेन वर्ड है ब्रदर। ये चैप्टर फर्स्ट का पार्ट 1 है। चैप्टर फर्स्ट में 3-4 पार्ट होंगे। आज केवल हम पार्ट फर्स्ट पढ़ाया है हमने जो है, और सेकंड पार्ट जो है कल पढ़ाएंगे जो है।